राम राम दोस्तों, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। है दोस्तों, आज कल्कि जयंती है और आप सभी को बहुत कम ही लोगों को पता होगा कि कल्कि कौन है, कुछ लोगों को शायद ज्ञात होगा। तो चलिए आज हम आपको कल्कि के बारे में बताते हैं। कल्कि को भगवान विष्णु का 10वां अवतार माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि कलयुग में जब घोर कलयुग बढ़ेगा, चारों तरफ पापी ही पापी हो जाएंगे, तब भगवान विष्णु अपने 10वें अवतार के रूप में भगवान कल्कि के रूप में पृथ्वी लोक पर प्रकट होंगे और पापियों का नाश करके कलयुग की समाप्ति करेंगे। आज उन्हीं भगवान कल्कि की जयंती है, जिनके गुरु भगवान श्री परशुराम जी होंगे। तो आप सभी को कल्कि जयंती की ढेर सारी शुभकामनाएं। और चलिए आज आप सभी को फिर से एक बार गीता के प्रथम अध्याय का अध्यात्म समझाते हैं कि गीता का प्रथम अध्याय क्या है। ये हमारे हाथ में श्रीमद भगवत गीता है और आपको आज हम भगवत गीता के प्रथम अध्याय का महात्म्य समझाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। श्री पार्वती जी भगवान भोले शंकर से सवाल करती हैं कि हे भगवान, आप सब तत्वों के ज्ञाता हैं। आपकी कृपा से मुझे श्री विष्णु संबंधी नाना प्रकार के धर्म सुनने को मिले, जो समस्त लोक का उद्धार करने वाले हैं। हे देवेश, अब मैं गीता का महात्म्य सुनना चाहती हूँ, जिसका श्रवण करने से श्री हरि में भक्ति बढ़ती है। श्री महादेव जी माता पार्वती से कहते हैं कि जिनका श्री विग्रह अलसी के फूल की भांति श्याम वर्ण का है, पक्षी राज गरुड़ ही जिनके वाहन हैं, जो अपनी महिमा से कभी च्युत नहीं होते तथा शेषनाग की सैया पर शयन करते हैं, उन भगवान महाविष्णु की हम उपासना करते हैं। एक समय की बात है, मुर भगवान महाविष्णु की एक समय की बात है, मुर दैत्य के नाशक भगवान विष्णु शेषनाग के रमणीय आसन पर सुख पूर्वक विराजमान थे। उस समय समस्त लोगों को आनंद देने वाली भगवती श्री लक्ष्मी जी ने आदर पूर्वक प्रश्न किया। श्री लक्ष्मी जी भगवान विष्णु से कहती हैं कि हे भगवान, आप संपूर्ण जगत का पालन करते हुए भी अपने ऐश्वर्य के प्रति उदासीन से होकर जो इस क्षीर सागर में नींद ले रहे हैं, इसका कारण क्या है? श्री भगवान मंद मंद मुस्काए और उसके बाद उन्होंने माता लक्ष्मी से कहा कि हे समुखी, मैं नींद नहीं लेता हूं, अपितु तत्व का अनुसरण करने वाली अंतर्दृष्टि के द्वारा अपने ही माहेश्वर तेज का साक्षात्कार कर रहा हूं। हे देवी, यह वही तेज है जिसका योगी पुरुष कुशाग्र बुद्धि के द्वारा अपने अंतःकरण में दर्शन करते हैं तथा जिसे मीमांसक विद्वान वेदों का सार तत्व निश्चित करते हैं।
यह माहेश्वर तेज एक अजर प्रकाश स्वरूप आत्मरूप रोग शोक से रहित अखंड आनंद का पुंज निष्पन्न तथा द्वैत रहित है। इस जगत का जीवन उसी के अधीन है, मैं उसी का अनुभव करता हूँ। देवेश्री, यही कारण है कि मैं तुम्हें नींद सा लेता हुआ प्रतीत होता हूँ। फिर भगवान श्री विष्णु माता लक्ष्मी से कहते हैं कि सुंदरी सुनो, मैं गीता में अपनी स्थिति का वर्णन करता हूँ, क्रमशः तुम इसे ध्यान पूर्वक सुनो। हे सुंदरी, तुम गीता के 5 अध्याय को तुम 5 मुख जानो, 10 अध्याय को तुम हमारी दसों भुजाएं समझो तथा एक अध्याय को तुम उदर और 2 अध्याय को तुम चरण कमल समझो। इस प्रकार यह 18 अध्यायों की बाणमयी ईश्वरीय मूर्ति ही समझनी चाहिए। यह ज्ञान मात्र से ही महान पातकों का नाश करने वाली है। जो उत्तम बुद्धि वाला पुरुष गीता के एक या आधे अध्याय का अथवा एक आधे या चौथाई श्लोक का भी प्रतिदिन अभ्यास करता है, वह सुशर्मा के समान मुक्त हो जाता है। सुंदरी, भगवान विष्णु की यह बातें सुनकर श्री लक्ष्मी जी ने फिर भगवान विष्णु से सवाल किया कि हे प्रभु, ये सुशर्मा कौन था, किस जाति का था और किस कारण से उसकी मुक्ति हुई? यह सुनकर भगवान विष्णु ने फिर एक बार माता लक्ष्मी को जवाब दिया कि हे प्रिय, सुशर्मा बड़ी खोटी बुद्धि का मनुष्य था। वह पापियों का तो शिरोमणि ही था। उसका जन्म वैदिक ज्ञान से शून्य एवं क्रूरता पूर्वक कर्म करने वाले ब्राह्मणों के कुल में हुआ था। वह ना ध्यान करता था, ना जप, ना होम करता था, ना अतिथियों का सत्कार करता था। वह लंपट होने के कारण सदा विषयों के सेवन में ही आसक्त रहता था। हल जोतता और पत्ते बेचकर जीविका चलाता था। उसे मदिरा पीने का व्यसन था तथा वह मांस भी खाया करता था। हे सुंदरी, इस प्रकार उसने अपने जीवन का दीर्घकाल व्यतीत कर दिया। एक दिन मूढ़ बुद्धि का सुशर्मा पत्ते लाने के लिए किसी ऋषि की वाटिका में घूम रहा था तथा इसी बीच में काल रूपधारी काले सांप ने उसे डस लिया। सुशर्मा की मृत्यु हो गई। तदंतर वह अनेक नरकों में जाकर वहां की यातनाएं भोग कर मृत्यु लोक में लौट गया और वह वहां बोझ ढोने वाला बैल के रूप में पैदा हुआ। उस समय किसी पंडुगे ने अपने जीवन को आराम से व्यतीत करने के लिए उस सुशर्मा रूपी बैल को खरीद लिया। बैल ने अपनी पीठ पर पंडुगा का भार ढोते हुए बड़े कष्ट से 7-8 वर्ष बिताए।
एक दिन पंडुगे ने किसी ऊंचे स्थान पर बहुत देर तक बहुत तेजी के साथ उस बैल को दौड़ाया। इससे वह थक कर बड़े वेग से पृथ्वी पर गिरा और मूर्छित हो गया। उस समय वहां कौतूहल बस आकृष्ट हो बहुत से लोग एकत्रित हो गए। उस जन समुदाय में से किसी पुण्य आत्मा व्यक्ति ने उस बैल का कल्याण करने के लिए उसे अपना पुण्य दान किया। तत्पश्चात कुछ दूसरे लोगों ने भी अपने अपने पुण्य को याद करके उसके लिए दान किया। उस समय उस भीड़ में एक वैश्या भी खड़ी थी। उसे तो अपने पुण्य का पता नहीं था, तो उसने भी उन लोगों को देखा देखी उस बैल के लिए कुछ त्याग किया। उसने कहा कि हे भगवान, अगर जीवन में मैंने कुछ थोड़ा भी पुण्य का काम किया है, मेरे खाते में थोड़ा भी पुण्य है, तो इस बैल को मेरे हिस्से का पुण्य दे दीजिए। तदंतर यमराज के दूत उस मरे हुए प्राणी को पहले यमपुरी ले गए और वहां यह विचार कर कि यह वेश्या के दिए हुए पुण्य से पुण्यवान हो गया है, उसे छोड़ दिया। फिर वह भूलोक में आकर उत्तम कुल और शील वाले ब्राह्मणों के घर में उत्पन्न हुआ। उस समय भी उसने अपने पूर्व जन्म की बातों का स्मरण बना रहा। बहुत दिनों के बाद अपने अज्ञान को दूर करने वाले कल्याण तत्व का जिज्ञासु होकर वह वेश्या के पास गया और उसके दान की बात बतलाते हुए पूछा, तुमने कौन सा पुण्य दान किया था? देखो, जब सुशर्मा बैल मतलब सुशर्मा रूपी बैल की मृत्यु हुई तो सबने उसे पुण्य दान किया, तो एक वेश्या ने भी उसे पुण्य दान किया था और उसी के पुण्य के फल से उसे एक बार फिर से भूलोक में एक उच्च कुल के ब्राह्मण के रूप में उसका जन्म हुआ। तो उसे लेकिन फिर भी अपने पूर्व जन्मों का अनुसरण था कि मैं क्या था, कैसे था, मुझे क्या हुआ। यही सब सोच के वो उस वेश्या के पास गया और वो पूछने लगा तो कि तुमने कौन सा पुण्य दान किया था? वेश्या ने उत्तर दिया, वह पिंजरे में बैठा हुआ तोता प्रतिदिन कुछ पढ़ता है। वहां सामने एक तोता था जो कुछ न कुछ प्रतिदिन पढ़ता रहता था। उससे मेरा अंतःकरण पवित्र हो गया है, उसी का पुण्य मैंने तुम्हारे लिए दान किया। इसके बाद उन दोनों ने तोते से पूछा, तब उस तोते ने अपने पूर्व जन्म का अनुसरण करके प्राचीन इतिहास कहना आरंभ किया। उस बोला, पूर्व जन्म में मैं विद्वान होकर भी विद्वता के अभिमान से मोहित रहता था। मेरा राग द्वेष इतना बढ़ गया था कि मैं गुणवान विद्वानों के प्रति भी ईर्ष्या भाव रखने लगा था। फिर समय अनुसार मेरी मृत्यु हो गई और मैं अनेकों घृणित लोकों में भटकता रहा। फिर उसके बाद इस मनुष्य लोक में आया।
सदगुरु की अत्यंत निंदा करने के कारण तोते के कुल में मेरा जन्म हुआ। पाप होने के कारण छोटी अवस्था में ही मेरा माता पिता से वियोग हो गया। एक दिन मैं ग्रीष्म ऋतु में तपे हुए मार्ग पर पड़ा था। वहां से कुछ श्रेष्ठ मुनि मुझे उठा लाए और महात्माओं के आश्रय में आश्रम के भीतर एक पिंजरे में उन्होंने मुझे डाल दिया। वहीं मुझे पढ़ाया गया। ऋषियों के बालक बड़े आदर के साथ गीता के प्रथम अध्याय की आवृत्ति करते थे। यही उन्हीं से सुनकर मैं भी बारंबार पाठ करने लगा। इसी बीच में एक चोरी करने वाले बहेलिए ने वहां से चुरा लिया और तत्पश्चात इस देवी ने मुझे खरीद लिया। यही मेरा वृतांत है जिसे मैंने आप लोगों से बता दिया। पूर्व काल में मैंने इस प्रथम अध्याय का अभ्यास किया था, जिससे मैंने अपने पाप को दूर किया है। फिर उसी से इस वेश्या का भी अंतःकरण दूर हुआ है। उसी के पुण्य से ये द्विज श्रेष्ठ सुशर्मा भी पाप मुक्त हुए हैं। इस प्रकार परस्पर वार्तालाप और गीता के प्रथम अध्याय के महात्म्य की प्रशंसा करके वे तीनों निरंतर अपने अपने घर पर गीता का अभ्यास करने लगे। फिर ज्ञान प्राप्त करके वे सभी मुक्त हो गए। इसलिए जो गीता के प्रथम अध्याय को पढ़ता, सुनता तथा अभ्यास करता है, उसे इस भवसागर को पार करने में कोई कठिनाई नहीं होती है। ऐसा कहा जाता है कि जो भी व्यक्ति, जो भी मनुष्य प्रतिदिन गीता का एक श्लोक या एक पाठ प्रतिदिन यदि पढ़ता है, सुनता है, तो उसके सभी पाप कट जाते हैं, सभी रोगों से मुक्त हो जाता है और वो पृथ्वी से भी मुक्त हो जाता है। उसे स्वर्ग की प्राप्ति होती है, उसके सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। तो एक बार प्रेम से बोलिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, जय जय श्री राम। दोस्तों, यदि हमारी वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे पेज को फॉलो करें, शेयर करें और हमें अपना सपोर्ट दें। ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। फिर मिलते हैं गीता के एक नए अध्याय के साथ। तब तक के लिए आप सभी से जय।